Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. आज स्टार्ट करने वाले हैं maths की प्रैक्टिस का paper number two, important question paper हम करेंगे, जो कि बैक ईयर पेपर में पिछले सालों के वर्षों के जो पेपर्स हैं उनमें आए गए हैं प्रश्न, उनको देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। कल हमने प्रश्न पत्र 2020 करना शुरू किया था, फिर उसके बाद दो तीन क्वेश्चन हो पाए थे, उसके बाद क्लास जो है कल ऑफ हो गई थी। तो आज उसके आगे हम प्रश्नों को हल करेंगे, ठीक है ना। कल जहाँ पे छोड़े थे उसी के आगे हम प्रश्नों को आज हल करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन एक बार फिर से मैं बता देता हूँ कि एक दो तीन के ऐसे संबंध जो कि एक दो और एक तीन हो, स्वतुल्य हो, सम्मित हो, किंतु संक्रमक ना हो। कल मैंने बताया था ऐसे संबंध कितने होते हैं, केवल एक, है ना। इसको हल करके मैंने बता दिया था। इसका answer minus pi by three आया था, ये कल के वीडियो में आप लोग देख लेना। और थ्री क्रॉस थ्री ये तो खैर आपको रटा हुआ होगा, है ना। इसका आंसर कितना आता है, पाँच सौ बारह। चलो अब यहाँ से शुरू होती है आज की कहानी। यदि एक दो कोटि दो का व्युत्क्रमणीय आव्यूह है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स कितना होगा। देखो भाई साहब, तो आपको बोला गया है determinant of A inverse. A inverse कितना होता है, ए इनवर्स मतलब होता है I upon A, one upon A कभी ना लिखना ए इनवर्स को। ए इनवर्स कितना होता है, आई बटे ए, क्योंकि मैट्रिक्स की भाषा का जो आई होता है, है ना, वन वन जो होता है वो ए हुआ करता है। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं, है ना। तो इसको बांट दो, determinant of I, determinant of I upon determinant of A, ठीक है ना। तो डिटर्मिनेंट ऑफ आई कितना होता है, वन। सारणिक आई का सारणिक कितना होता है, वन। और डिटर्मिनेंट ए को सीधे लिख सकते हो डिटर्मिनेंट ए या मॉड ए ऐसा बोलते हो जो, ये हो गया आंसर। तो इसमें डेट ए लिखा हुआ है, डेट ए मतलब वही होता है बच्चों, है ना, डेट ए को डिटर्मिनेंट ए बोलते हैं। चलो अगला क्वेश्चन चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन देखो, है ना, <clears throat> जीरो से लेकर के एक्स टी साइन टी और एफ डैश एक्स क्या होगा। मतलब आपको बोला गया है कि इसका आपको इंटीग्रेशन करना है, डिफरेंशिएशन करना है, इसका आपको डिफरेंशिएशन करना है। तो ये क्वेश्चन आपने अभी तक शायद देखा ना हो, इस तरीके के क्वेश्चन आपने देखा ना हो। तो इसको एक मेथड से सॉल्व करते हैं जिसको लेबनीज रूल कहते हैं, ठीक है ना। इसको एक मेथड से बोलते हैं जिसको लेबनीज रूल बोलते हैं। खैर अब ज़्यादा जानकारी की आपको, आपको उसके बारे में जरूरत नहीं, मैं सीधी सीधी बात आपको इसकी ट्रिक बताता हूँ कि ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे करोगे। देखो अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो इसको कैसे करोगे। इसमें क्या परेशानी है आप लोग को इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में परेशानी ये है कि बोला गया है एफ एक्स, दिया गया है टी में और डिफरेंशिएशन कराया है एक्स के रिस्पेक्ट में। अब आप बोलोगे सर अगर आपके पास फंक्शन, चलो इसको डिफरेंशिएट कर दोगे, ठीक है, अच्छी बात, इसको इंटीग्रेट आपको करना है, है ना, और फिर उसके बाद डिफरेंशिएशन भी करना है। तो आपकी भाषा में समझो, आप इसको कैसे समझोगे। सबसे पहले देखो एफ एक्स क्या है, तो एफ एक्स जो है वो समाकलन है, काहे का, टी साइन टी का। लिमिट कितनी लिखी है? ज़ीरो से लेके एक्स। और फिर क्या पूछा गया है? फिर आपसे ये डी टी भी है, फिर आपसे पूछा गया है एफ डैश एक्स क्या होगा, फिर आपसे पूछा गया है एफ डैश एक्स क्या होगा। तो पहले मैं पूरी मेथड बता देता हूँ, फिर मैं आपको ट्रिक बता दूँगा। देखो पहले पूरी मेथड कैसे करोगे, वही आईलेट वाला रूल लगाओगे, फ़र्स्ट फ़ंक्शन सेकंड फ़ंक्शन, तो इनवर्स लॉगरिथमिक एल्जेब्रिक पहला आ गया, ट्रिग्नोमेट्रिक दूसरा आ गया। चलो सॉल्व करते हैं। एफ एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, first function t, second function का इंटीग्रेशन साइन टी का बोलो कितना होता है इंटीग्रेशन, माइनस कॉस का t, okay, minus integration of differentiation of first function t का हो गया one into integration of second function, बोलो कितना हो जाएगा, माइनस कॉस का टी, और कितना हो जाएगा यहाँ पे डी टी हो गया है ना।
Sir minus
चलो भाई इसको सॉल्व कर लें, तो माइनस टी कॉस टी और कितना हो जाएगा ये अपने पास, कॉस टी का फिर से कितना हो जाएगा बोलो, कॉस टी का साइन टी, कॉस टी का साइन टी, तो माइनस माइनस प्लस और साइन टी। चलो अब लिमिट लगा दो, लिमिट कितनी दी गई है, जीरो से लेके एक्स, जीरो से लेके एक्स, तो अपर लिमिट एक्स है, लोअर लिमिट जीरो है, तो अपर लिमिट पुट करोगे तो अपर लिमिट बस यही बचेगा, x cos x, x cos x, तो अपर लिमिट में आपके पास में बचेगा कितना, एफ एक्स इक्वल टू आपके पास में बचेगा एक्स कॉस एक्स, वो भी माइनस का, <clears throat> माइनस का एक्स कॉस एक्स और प्लस का साइन एक्स, प्लस का साइन एक्स। ठीक, एक बार देख लो, टी कॉस टी था तो माइनस का एक्स कॉस एक्स और प्लस का कितना बच गया, साइन एक्स। ठीक है, अब लिमिट आपके पास जो रखी हुई है वो कितनी रखी हुई है आपके पास में, जीरो टू एक्स। एक मिनट, लिमिट तो मैंने पुट ही कर दी ना, चलो लिमिट मैंने पुट कर दी। अच्छा सेकेंड लिमिट आप पुट करने जाओगे, सेकेंड लिमिट यदि आप पुट करने जाओगे तो क्या होगा, सेकेंड लिमिट अगर आप यहाँ पे पुट करने जाओगे तो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो उसको कुछ लिखने की जरूरत ही नहीं है। तो बच्चों ये हमारे पास आ गया कितना अपने पास में, एफ एक्स आ गया। क्या आ गया अपने पास में, एफ एक्स। बट हमारा काम कैसे चलने वाला है, एफ डैश एक्स से। किससे चलने वाला है, एफ डैश एक्स से। तो आपके पास में एफ डैश एक्स जो आपको निकालना है, चलो इसको डिफरेंशिएट कर दो, है ना। इसको क्या करना है अपन, डिफरेंशिएट कर दें। तो कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, पहले माइनस बाहर लो, प्रथम फलन गुणे द्वितीय फलन का अवकल गुणांक कॉस एक्स का कितना होता है, माइनस साइन एक्स प्लस द्वितीय फलन गुणे प्रथम फलन का अवकल गुणांक क्या होगा बोलो, एक्स का वन हो जाएगा, और sine x plus cos x का कितना हो जाएगा, साइन एक्स का कितना हो जाएगा, कॉस एक्स।
cos yes sir
अवकलन कर रहे हैं, ध्यान देना, है ना। चलिए साइन एक्स का हो गया कॉस एक्स। अब देखो, अब देखो इसको माइनस, इसको ये ये ब्रैकेट में है, ये किसमें है, ब्रैकेट में। क्यों, क्योंकि एक्स कॉस एक्स था ना बेटा, तो मैंने इसको अलग कर लिया था और इसका तो अलग हुआ है। चलो तो माइनस साइन का अटैक करेगा तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, तो क्या बन गया बेटा, एक्स साइन एक्स और माइनस का कॉस एक्स और प्लस का कितना बेटा? कॉस एक्स। कॉस एक्स से कॉस एक्स क्या हो गया? कैंसिल। और आंसर कितना आ गया? एक्स साइन एक्स। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा बेटा? X sine x, B option. ठीक है, ये तो हो गई इसकी पूरी ट्रिक, इसको पूरा करने का तरीका। अब आ जाओ बात करते हैं इसकी शॉर्ट ट्रिक के बारे में कि इसकी शॉर्ट ट्रिक कैसे होगी। ये अपने पास क्वेश्चन है, अब मैं इसकी शॉर्ट ट्रिक आपको बता रहा हूं। ये देखो बेटा, आपके पास ये क्या है? एफ एक्स है। एफ एक्स आपको कितना दिया गया है? जीरो से लेकर के एक्स डी बाई, अभी कहाँ डी बाई डी टी, पहले टी साइन टी, और आपके पास में है क्या? डी टी है। ठीक है ना, आपको क्या निकालना है? F dash x. F dash x निकालने के लिए मतलब आपको क्या चलाना पड़ेगा यहाँ पे? डी बाई डी एक्स, और यहाँ पे भी क्या चलाना पड़ेगा? डी बाई डी एक्स। अब आपको पता है कि इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन एक दूसरे को क्या कर देंगे? कैंसिल कर देंगे। लोअर लिमिट रखने की जरूरत नहीं है, सीधे अपर लिमिट आंसर में जहां जहां टी है वहां वहां रख दो, आंसर आ जाएगा। आंसर एक्स साइन एक्स। कुछ नहीं करना है, यही देख के मुझे आंसर पता चल गया था, एक्स साइन एक्स। ये इसकी ट्रिक हुआ करती है, तो आंसर नंबर बी हो गया। ठीक है ना, ये इसकी मेथड हुआ करती है। <clears throat> बोली क्लियर है? यस मुकुल, क्वेश्चन के एंड में सबका यस आना जरूरी है भाई। चलो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव डन। अगला क्वेश्चन चलते हैं। प्रत्येक अवकलनीय फलन, बेटा ये पेपर जो है एग्जाम में आए हुए चल रहे हैं, ये 2020 का पेपर चल रहा है, इसको बहुत सीरियस लो। <clears throat> ये एग्जाम में जो ओरिजिनल पेपर आए हुए हैं वही चल रहे हैं। तो 2020 के पेपर में चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे आ चुके हैं हम। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। प्रत्येक अवकलनीय फलन बेटा क्या होता है? सतत होता है, क्योंकि अगर कोई फलन अवकलनीय है, उसका अवकलन किया जा रहा है तो वो हंड्रेड परसेंट सतत होगा। हाँ <clears throat>
सर हर हर सतत अवकलनीय होता है।
देखिए, हाँ एक सवाल यहाँ पर पूछा है कि क्या सर हर सतत फलन अवकलनीय होता है? बिल्कुल नहीं। कल मैंने पढ़ाया था क्लास में कि देखो अगर आपके पास एक फलन मैं आपको दिखा रहा हूं, f x equal to mod of x, ये देखा था आपने, ये फलन कुछ इस तरीके से जाता है, तो ये भैया सतत तो है, मगर ये आपको क्या मिल रहा है? नुकीला कोना, और नुकीला कोना पर अवकलनीय नहीं होता था। यस, तो सतत फलन अवकलनीय नहीं होता है, परंतु प्रत्येक अवकलनीय फलन सतत होता है, याद रखिएगा। <clears throat> चलो भाई अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला क्वेश्चन, प्रथम चतुर्थांश में वृत्त इतने और रेखाओं zero x equal to zero y equal to two के द्वारा घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल। ओके, प्रथम चतुर्थांश में वृत्त x square plus y square equal to four, बनाते हैं इसको, क्षेत्रफल निकालना है हम लोग को, है ना। प्रथम चतुर्थांश में आपको वृत्त इतने के द्वारा <clears throat> घिरा हुआ क्षेत्रफल निकालना है। चलिए तो सबसे पहले x square plus y square equal to four के सही दर्शन करो। तो x square plus y square equal to four कितना है? टू का स्क्वायर है। पता चल गया इसका आपको कि x square plus y square equal to r square के रूप का है, जहाँ आर का मान कितना है? टू है। ये लो वृत्त बना लिया। केंद्र कितना है बेटा? ज़ीरो ज़ीरो। इसका केंद्र कितना होता है? ज़ीरो ज़ीरो। हाँ त्रिज्या कितनी है? टू। मतलब ये वाला बिंदु कितना होगा? Two comma zero. X equal to zero और वाई इक्वल टू टू। रेखाओं x equal to zero. अरे भैया, रेखा x equal to zero क्या होती है? रेखा x equal to zero होती है वाई अक्ष। वाई अक्ष का ही नाम है रेखा x equal to zero. ये तो पता होना चाहिए सबको, नौवीं क्लास में पढ़ के आते हो। वाई अक्ष का नाम क्या होता है? X equal to zero, क्योंकि वाई अक्ष पर बैठा हुआ हर बिंदु x का निर्देशांक ज़ीरो होता है, zero comma zero zero comma one, zero comma two. तो इसलिए वाई अक्ष का समीकरण x equal to zero और y इक्वल टू टू, ये देखो भाई, ये y इक्वल टू टू, देखो अगर इसकी त्रिज्या इधर दो है तो बेटा इसकी त्रिज्या इधर भी कितनी होगी? दो ही होगी। यस, तो इसकी त्रिज्या इधर भी दो ही होगी। तो ये y इक्वल टू टू मतलब y में एक कदम, y में दो कदम, तो y इक्वल टू टू मतलब y अक्ष में दो की लंबाई की रेखा, सरल रेखा ये बन गई रेखा y इक्वल टू टू। अब क्या कह रहा है? अब कह रहा है कि प्रथम चतुर्थांश में इसके द्वारा, तो भैया आपको इन दोनों रेखाओं के द्वारा घिरा हुआ क्षेत्रफल ज्ञात करना है। वृत्त ये, रेखा ये, रेखा ये। तो मेरे ख्याल से हमको ये समझ में आ रहा है, जो वृत्त भी घेरे है, नीचे वाली रेखा भी घेरे है, ऊपर वाली रेखा भी घेरे है, और ये भी घेरे है। ये हमको प्रथम चतुर्थांश, प्रथम चतुर्थांश मतलब कौन सा, ये जानते हो ना, फर्स्ट वाला इसमें।
Yes sir first
चलो तो ये क्या दिख रहा है हमको, इसमें तो कुछ लगाना भी नहीं, काय को लगाएँ, इंटीग्रेशन फार्मूला होता है वृत्त का पाई आर स्क्वायर, और ये इसका चौथाई हिस्सा है, है कि नहीं है? बिल्कुल है चौथाई हिस्सा। इसको हिंदी में क्वार्टर बोलते हैं, है ना? नहीं, हिंदी में नहीं क्वार्टर बोलते, इंग्लिश में क्वार्टर बोलते हैं, हिंदी में इसको पता नहीं मुझे क्या बोलते हैं, है ना? तो इसको 90 डिग्री का टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा, है ना? इस तरीके से इसको एक चतुर्थांश ही बोलते होंगे शायद मेरे ख्याल से हिंदी में, है ना? इंग्लिश में इसको क्वार्टर बोला करते थे, क्वार्टर यानी कि एक चौथाई। यस, चलो भाई, तो वैल्यू पुट कर दो। आर की वैल्यू कितनी है बेटा? दो है ना, रेडियस दो है, तो दो का स्क्वायर कितना? चार, और नीचे भी चार, चार से चार कैंसिल, आंसर कितना? पाई। चलो चेक करते हैं आंसर पाई है कि नहीं है। ये देखो बिल्कुल सही, पाई वर्ग इकाई। चलो बहुत बढ़िया, दूसरा क्वेश्चन हो गया। चार कोटि वाले किसी अवकल समीकरण के व्यापक हल में उपस्थित स्वेच्छ अचरों की संख्या। अरे जितनी कोटि होती है उतने ही स्वेच्छ अचर होते हैं।
तो कोटि चार है तो स्वेच्छ अचरों की संख्या भी कितनी होगी? चार ही होगी। कोटि यानी कि ऑर्डर, ऑर्डर यानी कि क्रम। तो जो क्रम होता है उतने ही अचर हुआ करते हैं। लिख लो कॉपी में कहीं पर कि स्वेच्छ अचरों की संख्या बराबर कोटि, तो अचर कितने हैं? चार, तो कोटि भी कितनी होगी? चार, और कोटि है चार तो अचर भी कितने होंगे? चार ही होंगे, कांस्टेंट। समतल हट गया, छोड़ दो, कोई काम नहीं। अगला क्वेश्चन, सभी व्यवरोधों, एक ये, हाँ क्या बोल रहे हो?
सर कोटि एक बार
अच्छा कोटि बता दें, चलो भाई ओके, एक बार कोटि बता देते हैं बेटा। अवकल समीकरण की कोटि व घात,
यस सर हाँ
अवकल समीकरण की कोटि तथा घात। देखो कोटि का मतलब है कोई दिया गया अवकल समीकरण जितने बार अधिकतम अवकलित किया गया हो, किया गया हो, जितने बार अधिकतम अवकलित किया गया हो उसके संख्या को कोटि बोलते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए d four y by d x four, d x four, Mukul इसको कितने बार अवकलित किया गया है? चार बार, तो इसकी कोटि कितनी होगी? इसकी कोटि होगी चार। सामान्य रूप से बात कर रहा हूं, जितने बार अवकलित किया गया है उसके जितने बार को, जितने टाइम्स आपने उसका अवकलन किया है उस टाइम्स को, उस नंबर को बोलते हैं कोटि। और जो कोटि वाला पद है, कोटि वाला पद, कोटि वाले पद के ऊपर जो घात चढ़ी होती है, कोटि वाले पद के ऊपर मतलब हाईएस्ट वाले डेरिवेटिव टर्म के ऊपर, सबसे ज्यादा वाले डेरिवेटिव टर्म के ऊपर जो अधिकतम घात चढ़ी होती है, अधिकतम घात, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको अपन घात बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं? घात बोलते हैं। तो ये हो गई कोटि और ये हो गई घात। अब एक चीज याद रखो कि <clears throat> अगर किसी समीकरण में अगर मान लो के अचर पद हैं, कितने हैं? के अचर पद है ना, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, स्वेच्छ नियतांक, अचर पद मत करो, अचर पद मतलब स्वेच्छ नियतांक, तो उस समीकरण का, उससे जो बनने वाला अवकल समीकरण होगा उसकी कोटि कितनी होगी? के होगी। कोटि कितनी होगी? के। समझो समझो, जैसे मैं आपके सामने एक समीकरण दे दूं, y बराबर a cos x plus b sin x, ठीक है, यहाँ पर कितने अचर पद हैं? एक ये है और एक ये है, दो कांस्टेंट हैं। अचर पद ना कहो इनको, बोलो स्वेच्छ नियतांक, जो कोई भी वैल्यू ले सकते हैं। यहाँ पे दो स्वेच्छ नियतांक हैं। तो जब आप इसका समीकरण बनाओगे तो इसका अवकल समीकरण की कोटि कितनी होगी? दो होगी। मतलब आपका जो अवकल समीकरण बनेगा वो d two y by d x two धारण करेगा, जिसकी अधिकतम कोटि आपको क्या दिख रही है? दो दिख रही है। तो ये कहलाती है बेटा कोटि। और घात यानी कि इसके ऊपर जो पावर चढ़ी होती है उसको घात बोलते हैं। जैसे मान लो आपके पास समीकरण है d two y by d x two equal to, ठीक है ना, seven d y by d x की power four plus three d two y by d x two की पावर सिक्स, ओके, और यहाँ पर पावर चढ़ी है टू। चलिए बताइए इसकी कोटि कितनी है और इसकी घात कितनी है। कोटि मतलब हाईएस्ट बार डेरिवेटिव टर्म, तो ये एक बार है, ये दो बार है, ये भी दो बार है, तो इसकी कोटि जो होगी वो क्या होगी? दो। अब घात देखिए, तो घात देखने का अधिकार केवल आपको कोटि के पदों पर है, तो या तो इस पे देखो या तो इस पे देखो, इस पे नजर मत डालो, कोई काम का नहीं है, ठीक है ना। ये नहीं कि यदि यहाँ पे छह ना होता तो उछल करके कह दिए कि घात चार है, उससे कोई मतलब ही नहीं है आपको, या तो इससे मतलब है या इससे मतलब है। इन दोनों में ज़्यादा कौन है? छः। बट रुक जाइए, अभी भी यहाँ छः कहने का अधिकार आपको नहीं कि आपने यहाँ पे घात कोटि छः कह दी। देखिए ये, हाँ ठीक है, कह सकते हो, क्यों? क्योंकि ये दो पावर है, छह पावर है, ना जुड़ेगी ना घटेगी, कुछ हो नहीं सकता है। तो यहाँ पर घात इसकी कितनी हो जाएगी? छः हो जाएगी। तो कोटि है दो और घात है छः। नोट कर लीजिए, ये सवाल मैंने खुद से बनाया है जो आपको कोटि और घात दोनों के बारे में कंप्लीट जानकारी दे सके। कोटि दो है, घात छः है। बोलो मुकुल। ठीक, चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल पांचवा, सभी व्यवरोधों शून्येतर व्यवरोधों, शून्येतर मतलब नॉन जीरो व्यवरोध, मतलब ये वाले, एक्स भी जीरो से बड़ा है और वाई भी जीरो से बड़ा है, द्वारा निर्धारित उभयनिष्ठ क्षेत्र क्या कहलाता है? अरे भैया जो क्षेत्र बनता है वो कहलाता है सुसंगत क्षेत्र। याद करो मैंने क्लास में करवाया था कि कपड़े की एक फैक्ट्री खोलनी है तो पैसे की एक कंडीशन बनेगी, पानी की एक कंडीशन बनेगी, लेबर की एक कंडीशन बनेगी, और जो ओवर टोटल आल जो कंडीशन बनती है जो आपके फेवर में जाती है उस क्षेत्र को क्या बोलते हैं बेटा? सुसंगत क्षेत्र। ठीक है, चलो डन।
तो ये हो गए पांचों। आ जाओ भाई आगे। अगला क्या? सत्य असत्य। ओके, सत्य असत्य देखते हैं। यदि ए और बी ऐसी दो घटनाएँ हैं कि पी ए ज़ीरो के बराबर नहीं है और P B upon A equal to one, low P B upon A equal to कितना दे दिया है? वन दे दिया है। तो कह रहा है कि तो ए जो होगा बी का उपसमुच्चय होगा। आ जाओ भाई निकालते हैं। ए बी का उपसमुच्चय होगा, समझो इस चीज को, इसको करना पड़ेगा सॉल्व हमको। क्या कह रहा है क्वेश्चन? कह रहा है सबसे पहले कि P B oblique A equal to one, बहुत बढ़िया। So P B intersection A upon P A, पढ़े हो ना, यही होता है ना फॉर्मूला, इक्वल टू कितना वन।
यस
तो P A intersection B equal to कितना पी ए, मतलब ए और बी का जो कॉमन है वो ए के इक्वल है।
बी
ए और बी का कॉमन जो है किसके इक्वल है? ए के इक्वल है। ध्यान से देखो, ये है बी और ये है ए, इन दोनों का जो कॉमन पार्ट होगा, एक रुपए दस रुपए के सिक्के के अंदर पा, पाँच रुपए का सिक्का रखोगे, बाहर दस रुपए अंदर पाँच रुपए, दोनों का कॉमन कौन सा सिक्का आएगा? दस रुपए की पाँच रुपए? पाँच रुपए। तो बी और ए का कॉमन दिख रहा है साफ साफ कि बी इंटरसेक्शन ए कह लो या ए इंटरसेक्शन बी कह लो, ए इंटरसेक्शन बी कह लो या बी इंटर इक्वल टू कितना आ रहा है? ए आ रहा है। मतलब कौन किसका सबसेट है? ए जो है बी का सबसेट है, A is the subset of B, बिल्कुल सही बात है।
सब ए बी का
तो ये क्या होगा? सत्य होगा। अब देखो सब कुछ बनता होगा मगर फिर भी बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को छोड़ के आ जाएँगे, जानकारी के अभाव में बहुत सारे बच्चे इसको छोड़ के आ जाएँगे कि बहुत टफ क्वेश्चन आया था, है ना। चलो अगला क्वेश्चन समझ में आ गया? मुकुल, छत्रपाल, सभी को आया समझ में? बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन। ए द्वारा सत्य बोलने की प्रायिकता चार बटे पांच है, एक सिक्का उछाला जाता है और ए बताता है कि चित्र प्रदर्शित हुआ है, वास्तविक रूप में चित्र हो, चित्र होने की प्रायिकता चार बटे पांच है। लो, मतलब भाई ये कह रहा है कि ए द्वारा सत्य बोल रहा है, ये सत्य बोलने की प्रायिकता है। सत्य बोलने की प्रायिकता कितनी? चार बटे पांच। उसने सिक्का उछाला और चित्त आया और इसके बाद लिखा वास्तविक रूप में चित्त आया, मतलब वो सत्य ही तो बोल रहा है। तो एक बार फिर उसे सत्य बुलवाओगे तो प्रायिकता कितनी होगी? चार बटे पांच ही तो होगी भाई, वो अभी भी तो सत्य बोल रहा है। तो आंसर इसका कितना होगा? चार बटे पांच ही होगा। तो ये कथन बिल्कुल सत्य है, ठीक है ना। बट इसी क्वेश्चन को मैं घुमा देता हूं, इसी क्वेश्चन को मैं घुमा दूं कि एक सिक्का उछाला आता है, उछालता है और पट आता है। क्या आता है? पट आता है। और वो कहता है उसने क्या बोला है? एक सिक्का उछाला उछाला जाता है और ए बताता है कि पट्ट आया हुआ है। क्या आया हुआ है? पट्ट आया हुआ है। तो वास्तविक रूप से चित्त के आने की प्रायिकता क्या होगी? अब देखो वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि एक क्या बोल रहा है? एक ने कहा पट्ट आया है, मतलब वो झूठ बोल रहा है।
पट्टा है।
तो वास्तविक रूप से चित्त आने की प्रायिकता क्या होगी? झूठ बोल रहा है तो answer one minus four by five, answer कितना? वन बाई फाइव। बोलो समझ में आया बच्चों सभी को? हाँ ये अच्छा क्वेश्चन बन गया आपने द्वारा, है ना, ये आ सकता है। चलो अगला क्वेश्चन, सुसंगत क्षेत्र के बाह्य भाग के किसी भी बिंदु को संगत हल कहते हैं। महाझूठ काय को संगत हल कहोगे? सुसंगत क्षेत्र के बाह्य भाग बोल रहा है, बाहर के भाग को, वो होता ही नहीं है। एक रेखा की दिक को जय एल एम एन होती है तो L square plus M square plus N square equal to zero. बोलो सत्य है कि असत्य है?
असत्य सर एक
असत्य है, एक होता है। तीनों भुजाओं, यदि तीनों भुजाओं की तीनों भुजाओं को क्रम में लेने पर उसका सदिश योग शून्य होता है। बिल्कुल मैंने बताया था कि अगर तीनों भुजाओं को लगातार क्रम में ले लो, A B B C C A, तो A B B C C A लगातार क्रम में योग क्या होता है? शून्य ही होता है। नोट कर लो बच्चों कॉपी में कि ए से लेके बी, बी से लेके सी और सी से लेके ए का जो योग होता है, एक थ्योरम बहुत काम में आएगी। A B plus B C plus C A का जो सदिश योग होता है बेटा, वो शून्य सदिश होता है। हाँ देखो एक बहुत बढ़िया बात बताएँ हम तुमको, अगर आप एग्जाम देने गए और एग्जाम में यदि शून्य लिख दिया तो सत्य करके मत आ जाना, शून्य सदिश होता है, क्योंकि सदिशों का योग शून्य सदिश होता है। उस समय अगर ये अकेला शून्य लिखा है, अंठानवे परसेंट निन्यानवे परसेंट बच्चे गलत करके आएँगे, सत्य लिख देंगे। बट शून्य लिखा है तो आंसर क्या होगा? असत्य,
अच्छा वेक्टर लगा
क्योंकि सदिश लगना चाहिए। सदिश का योग जो होता है वो संवृत्त नियम का पालन करता है, मतलब बकरी प्लस बकरी बराबर बकरी, शेर प्लस शेर बराबर शेर, मतलब सदिश प्लस सदिश बराबर सदिश ही होगा। चलो ठीक है, समझ में आया?
Yes sir.
अगला सवाल, कॉट एक्स का इंटीग्रेशन हमें याद नहीं है, आप लोग बताओ। कॉट एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग साइन एक्स, क्या होता है? लॉग साइन एक्स। चलो टेन एक्स का integration log sec x plus c, सरल सवाल। Under root x square plus a square का क्या होता है? देखो भाई साहब अपॉन में बैठा हुआ है, अपॉन में बैठा हुआ है, वो भी किसमें है? अंडर रूट में है, तो लॉग में जाएगा क्वेश्चन, है ना, तीसरे का ई बन जाएगा। D x upon x square plus a square, tan की याद आ गई, one upon a tan inverse x upon a, under root x square plus a square, बड़ा वाला formula x by two under root x square plus a square plus a square by two log of x square plus a square x plus x square plus a square. अभी भी आपको अगर ये फॉर्मूले याद नहीं है, मतलब आपकी तैयारी अच्छी नहीं है, इन फॉर्मूलों को बिल्कुल याद कर लीजिए। और मैंने आपको चार्ट पेपर दिए थे, ठीक है ना, तो उन उन चार्ट पेपर में अभी भी फार्मूले बना करके रख लो, ठीक है ना?
रखें।
चार्ट पेपर में वो फार्मूले बना लो, उसमें टांग लो फार्मूले। चलो भाई, क्योंकि अभी सी यू ई टी का भी एग्ज़ाम है, सबके काम में आएँगे, तो ये फार्मूले वार्मूले का काम करते रहो भाई, दिखते रहें वो। चलो अगला क्वेश्चन चलते हैं। <clears throat> एक वृत्त की त्रिज्या छः सेंटीमीटर है, त्रिज्या आर, भाई देखते ही आंसर बोलूँगा बारह पाई। बोलो दिखा तुमको कि नहीं दिखा?
यस सर
आंसर होता है कितना? टू पाई होता है, टू, इसका आंसर होता है two R pi, two pi R, तो आर की जगह छः रख दो तो आ गया बारह पाई।
बारह बाई
किसको समझ में नहीं आया बोलो जोर से, सबको आ गया। चलिए <clears throat> डिफ्रेंशिएट कर दो। हाँ अब है पूछ आ गया। चलो अगला question, x square plus four y का बिंदु एक दो से होकर के जाने वाले अभिलंब का समीकरण। बेटा हट गया कोर्स से, नहीं तो करा देते, छोड़ दो इसको। एफ एक्स का सन्निकट मान हट गया कोर्स से, अप्रोक्सीमेशन हट चुका है, अभिलंब की प्रवणता भी पूरा हट चुका है। ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि ये है आपके में। चलिए देखिए क्या कह रहा है, एक उत्पाद की एक्स इकाइयों के विक्रय से कुल आय इतनी है तो सीमांत आय निकालना है। क्या बोला था मैंने? आर डैश एक्स निकाल लो। आर डैश एक्स तीन दोने छः एक्स और छत्तीस हो गया। कितने पर निकालनी? पंद्रह पर। तो पंद्रह छिक्का नब्बे और छत्तीस हुआ कितना भाई साहब?
नब्बे।
एक सौ छब्बीस। आंसर करेक्ट है एक सौ छब्बीस, बिल्कुल सही है। चलो अगला क्वेश्चन, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई का योग ज्ञात कीजिए। क्या आपसे नहीं बनेगा क्या ये? एक बार जोड़ दो और एक बार माइनस कर दो। एक बार प्लस और माइनस दिया है, एक बार प्लस कर दीजिए तो वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, टू एक्स आ जाएगा और फिर एक्स को उधर ले जाना तो आंसर आ जाएगा। बोलो क्लियर है? बहुत बढ़िया। चलिए अगला चलते हैं, 2019 का बोर्ड पेपर आ चुका है, इसको कर लिया क्या हम लोगों ने?
सर ऊपर जाएँगे ना।
नहीं, इसको तो कर लिया शायद हम लोगों ने, दोबारा आ गया ये समानुपातिक पाँच बटे दो। हाँ ये कर लिया हम लोगों ने, ये दोबारा से रिपीट हो गया।
सर वो तो आधे में
नहीं उतना ही करना था, ऑब्जेक्टिव करा रहे हैं, सब्जेक्टिव के लिए आप लोग से जो नहीं बनेगा वो करवाऊँगा मैं आपको, सब्जेक्टिव से जो आपको नहीं बनेगा वो करवाएँगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आ गए हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये दिख रहा है भाई, ई की पावर एक्स देखते ही किस चीज़ की याद आती है? राजा रानी गए बाजार। चलो ये देखो, ये क्वेश्चन लिखा है, अंधेरा बहुत है इसलिए मैं आपको लिख के बता देता हूँ। कह रहा है कि integration I is equal to x e की power x upon one plus x का होल स्क्वायर का डी एक्स का मान ज्ञात कीजिए। बेटा कैसे करोगे? तो I is equal to e की पावर एक्स को साइड कर लो, इसको लिख सकते हो एक्स वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब मैं अगर यहाँ पे वन ऐड कर दूँ और वन माइनस कर दूँ तो कोई समस्या? बिल्कुल नहीं, कोई समस्या नहीं होगी। I is equal to e की पावर x, देखो बेटा अब एक काम करो, x प्लस वन के नीचे वन प्लस एक्स का स्क्वायर और माइनस वन के नीचे वन प्लस एक्स का स्क्वायर बांट दो। अब x प्लस वन से एक x प्लस वन कैंसिल हो गया, so I is equal to e की पावर x, यहाँ पर कितना आ गया? यहाँ पर आ गया one upon one plus x minus one upon one plus x का whole square. दो पार्ट बन गए बेटा। अब ध्यान से देखो, मैंने बताया था राजा रानी गए बाजार, बीच में मिला कल्लू, याद आया? याद आया? अब ये देखिए, इसका डिफरेंशिएशन ये बैठा है, इसका डिफरेंशिएशन ये बैठा है, यस। तो जिस जो डिफरेंशिएशन होता है उसको क्या बोलते थे? एफ डैश एक्स, और जो नॉर्मल होता था उसको हम क्या बोलते थे? एफ एक्स। अब आप मेरी ट्रिक याद करो, मैंने आपको क्या बताया था। मैंने कहा था अगर कैसा कोई भी क्वेश्चन मिल जाए कि ई की पावर एक्स हो, रानी क्या होती है? एफ एक्स, और राजा क्या होता है जिसके सिर पे ताज होता है? एफ डैश एक्स, है ना। तो कल्लू किसके साथ भागेगा? रानी के साथ। आंसर ई की पावर एक्स इंटू कितना? एफ एक्स। तो फिलहाल आंसर आंसर कितना आएगा? ई की पावर एक्स और एफ एक्स यहाँ पे कितना है? One upon one plus x. ठीक है, क्लियर हो गया, याद आ गया?
Yes sir.
हाँ, चलिए ये नोट कर लीजिए, इसको इस तरीके से पार्ट में बनाना है, बाद में नोट कर लीजिएगा, वीडियो अभी लाइव हो जाएगा थोड़ी देर में, उससे नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट देखिए 24 के बाद ये वाला question, zero to one tan inverse x, ये भी बहुत सरल क्वेश्चन है। हाँ देखिए क्या लिखा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में लिखा है जीरो से लेके वन, ऊपर बैठा हुआ है टेन इनवर्स एक्स और नीचे बैठा है वन प्लस एक्स का स्क्वायर डी एक्स क्या होगा। ठीक है भाई, देखो सा ध्यान से, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, क्योंकि टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है? वन प्लस एक्स स्क्वायर होता है। तो टी इक्वल टू ले लीजिए कितना? टेन इनवर्स एक्स, तो d t by d x equals to कितना हो जाएगा? One upon one plus x square हो जाएगा। चलिए अब लिमिट पुट करना पड़ेगा, देखिए क्योंकि एक्स की लिमिट कितनी थी? जीरो से लेके वन, तो सबसे पहले x इक्वल टू जीरो डाल दो, तो t equal to tan inverse zero, और टेन इनवर्स जीरो कितना होता है? जीरो ही होता है। दूसरा टी का मान निकालिए किस पे, जब x इक्वल टू वन है, तो x इक्वल टू वन पे टेन इनवर्स वन बोले तो कितना? पाई बाई फोर। तो आइए यहाँ पे क्या हो जाएगा? D T upon D x, तो d t is equal to one upon one plus x square d x, मतलब d x upon one plus x square क्या बन गया आपका? डी टी बन गया। चलो लिमिट लगाओ, लिमिट जीरो से लेके pi by four, tan inverse x को आपने क्या माना था? टी, बाकी का मामला क्या हो गया? D t. Answer t square by कितना आ गया? टू, और लिमिट कितनी लगेगी? जीरो से लेके पाई बाई फोर। चलो वन अपॉन टू को बाहर करो, अपर लिमिट टी की जगह पाई बाई फोर डाल दो, पाई का स्क्वायर हो गया चार का स्क्वायर सोलह, माइनस लोअर लिमिट स्वाहा, आंसर पाई स्क्वायर बटे कितना? बत्तीस। करेक्ट आंसर नोट करिए, pi square upon thirty two. बोलो क्लियर है सभी को?
चलिए। Pi square upon thirty two correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन है x square plus y square equal to a square. आपको याद होगा इसका आंसर आता है पाई ए स्क्वायर। तरीका मैं नहीं बताऊँगा, आपको कई बार करा रखा है। आई होप इसको सोल्यूशन आप कर लेंगे, ठीक है ना। पाई ए स्क्वायर इसका आंसर आएगा। वाई का फलन बनाएँगे, फिर इसको जीरो से लेके ए की लिमिट में इंटीग्रेट कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है y one equal to sine x, y two equal to cos x से घिरे वक्रों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो कि जीरो तथा पाई बाई फोर के बीच में स्थित हो। थोड़ा सा मैं आपकी मदद कर देता हूँ इस क्वेश्चन में, नए टाइप का क्वेश्चन आपको लग रहा होगा ये। चलिए
सर इसका डायग्राम ही समझ में आ रहा
किसका बेटा जैसे, हाँ तो मैं तो दूसरे वाले का बता रहा हूँ, इसका डायग्राम में क्या समझना है बेटा, x square plus y square equal to a square, ये तो सीधा वो है ना बेटा, वृत्त है ना, x माइनस जीरो का स्क्वायर वाई माइनस जीरो का square equal to a square. Clear है? ये तो वृत्त है सीधे,
नीचे आपका
वो इसके बाद वाला,
यस सर।
हाँ इसको तो मैं करा रहा हूँ। देखो चलो देखो कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, बता देता हूँ। साइन एक्स और कॉस एक्स का ग्राफ आपको पता होना चाहिए। चलिए ये लीजिए, सबसे पहले y one equal to sine x है, तो साइन की कहानी शुरू कहाँ से होती है बेटा, जीरो से। ये देखो साइन का सांप जीरो से दौड़ा दीजिए, ये साइन, अरे भाई चलो चला लेना काम, हाँ ठीक है, बस इतना काफ़ी है। साइन का कहानी जीरो से हो गई। और कॉस का ग्राफ कहाँ से होता है भाई साहब, y two equal to cos x, cos x one से शुरू होता है, है ना, तो कॉस एक्स का ग्राफ जो होता है वन से शुरू होता है, तो वन से कॉस का ग्राफ दौड़ाते हैं अपन, ये और भी जाएगा आगे बट इतना काफी है। चलो बस कह रहा है कि x इक्वल टू जीरो से x equal to pi by four, ये कितना है बेटा, ये x एक्सिस है ना, ये x इक्वल टू जीरो है यहाँ पे, और पाई बाई फोर कौन सा पॉइंट होता है, आपको पता है कि इस पॉइंट पर, ये जो पॉइंट है ये क्या होता है, sine pi by four one upon root two forty five degree, cos pi by four one upon root two, दोनों बराबर होते हैं, मतलब यही पॉइंट है दोनों के बीच का। आपको निकालना है ये वाला क्षेत्रफल, ये देखो ये क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो कैसे निकालोगे, ऊपर वाला एरिया लिमिट कहाँ से कहाँ तक चलेगी, जीरो से पाई बाई फोर तक। तो कैसे निकलेगा, ऊपर वाला ग्राफ, ऊपर वाला ग्राफ कौन सा भाई, रेड वाला, और रेड वाला कौन सा है, कॉस एक्स, कौन सा है, कॉस एक्स। तो कॉस एक्स का शेडेड एरिया कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके पाई बाई फोर तक, माइनस नीचे वाले एरिया को माइनस कर दो, माइनस नीचे वाला एरिया, डीएक्स लगाना मत भूलना। नीचे वाला कौन सा ग्राफ है, साइन एक्स का, जीरो से लेके पाई बाई फोर। बोलो समझ में आया सभी को कि नहीं आया?
आ गया। चलो तो इसको अब हल करते हैं अपन। ज़ीरो से लेके pi by four cos x d x और ज़ीरो से लेके pi by four sine x d x. ऊपर वाले ग्राफ में से नीचे वाले ग्राफ को माइनस कर देते हैं एरिया को। तो ज़ीरो से लेके pi by four cos x का इंटीग्रेशन क्या होता है बोलो? साइन एक्स। लिमिट कितनी है? ज़ीरो से लेके pi by four minus sine x का इंटीग्रेशन क्या होता है? Minus cos x, minus minus हो गया प्लस और ये हो गया कॉस एक्स ज़ीरो से लेके पाई बाई फोर। चलो अब सॉल्व करें। Sine pi by four one upon root two minus sine zero zero cos pi by four one upon root two cos zero कितना one. Answer one upon root two plus one upon root two बोले तो टू अपॉन रूट टू और माइनस का वन। बेटा टू को क्या लिख सकते हो? टू को लिख सकते हो root two into root two upon में रूट टू कैंसिल माइनस का वन, आंसर आ गया रूट टू माइनस वन। बोलो क्लियर है? ओके। मुकुल, छत्रपाल, समझ में आया? चलो भाई अगले सवाल की ओर चलते हैं। सत्यापित कीजिए कि ये फलन अवकल समीकरण का हल है। कल कराया था ये क्वेश्चन मैंने कि ये इसका हल है, तो इसको दो बार अवकलन करके ये बन जाता है। तो कल वाले लेक्चर में आप लोग देख लीजिएगा, तो कल करा चुका है। चलो प्रश्न कर दो दो बीस, स्वतुल्य समक्रामक ये भी हो चुका है, ये क्वेश्चन पूरा करा दिया मैंने, ये भी हो गया, आज ही कराया मैंने, याद होगा आप लोग एस साइन एक्स। हाँ तो ये पेपर दो बार आ गया मिस्टेक से। चलिए थोड़ा सा ये देख लेते हैं ये जो क्वेश्चन है। हाँ ये तो बन जाएगा, सिक्स्थ वाला बहुत आसान है। गुणनफल को परिभाषित करना है तो क्या करोगे भाई? फर्स्ट रो है, इधर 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 पे ऐसे होता है, रो होता है, कॉलम होता है, तो कैसे होगा इसका हल देखो भाई साहब। सबसे पहले क्या आएगा ऑर्डर, ये लिख लो। तो इसका ऑर्डर कितना है? ये है थ्री क्रॉस वन, और इसका ऑर्डर कितना है? ये है वन क्रॉस थ्री। तो ये मिल गई मंजूरी और ये आएगा ऑर्डर, मतलब जो आंसर आएगा उसका ऑर्डर आएगा three cross three. Three cross three मतलब टोटल नौ एलिमेंट आपको मिलेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इस तरीके से नौ एलिमेंट मिलेंगे। चलो अब गुणा करते हैं। First row first column, one two जा टू, वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व। यही होगा इसका आंसर। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सिद्ध कीजिए, जांचिए कि क्या ये x इक्वल टू जीरो पर सतत है कि नहीं है। सबसे पहले लिमिट निकालता हूं, तो limit x tends to zero पर फंक्शन कितना आएगा? आपके पास एक्स स्क्वायर रखा हुआ है तो आंसर कितना आएगा? जीरो। बिल्कुल सही बात है, लिमिट चपका दो, जीरो आ गया। अब फलन का मान निकाल लो जीरो पर, तो जीरो पर जीरो आएगा, अतः ये कैसा है? सतत है। अगला question, x minus y equal to pi. वाह भाई कितना आसान क्वेश्चन है। तो y को इधर ले जाइए, तो x minus pi equal to कितना बन गया y, d by d x equal to x का अवकलन वन, नहीं बेटा, माइनस वाई ऑलरेडी था ना, तो इस तरफ़ आया तो अपने पास में पाई वाई बन गया। एक्स का अवकलन वन और माइनस पाई का कितना हो जाएगा ज़ीरो, तो answer d by d x की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। चलिए, तो ये जो हमारे पास उपलब्ध पेपर थे पिछले वर्षों के, ये हल हो गए हैं, ठीक है ना। अब इसके बाद अगली जो क्लास है टेन मिनट्स के बाद, वो आपकी क्लास जो है वो जो सैंपल पेपर हमारे बोर्ड के आए हुए हैं इस बार के चार प्रश्न पत्र, तो कोशिश करेंगे कि जितने पेपर पूरे के पूरे सॉल्व हो जाएँ वो हम उनको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो टेन मिनट के बाद मिलते हैं, कुछ खा पी लीजिए आप लोग, उसके बाद मिलते हैं। धन्यवाद।